जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है ना, वो खुद उस गड्ढे में एक ना एक दिन ज़रूर गिरता है। जी, मैं बात कर रहा हूँ जस्टिस qazi faez isa साहब की। जस्टिस qazi faez isa साहब ने कभी भी उमर अता बंदियाल साहब को सही तरीके से काम करने नहीं दिया। हर वक्त उसके रास्ते में रोड़े अड़ा अटकाता था। और जब भी जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब कोई बेंच बनाते थे तो qazi faez isa साहब फ़ौरन उस पर हम ख्याल बेंच का लेबल जब्त कर देते थे। और जब भी उमर अता बंदियाल साहब कोई सो मोटो लेते थे तो उस पर भी qazi faez isa साहब तनकीद करते थे। और ख़त लिखना तो वो अपना आइनी हक समझते थे, हर छोटी से छोटी बात पर ख़त लिख देते थे। जी ए, तो फिर उस वक्त की जो हुकूमत थी पीडीएम, वो भी उमर अता बंदियाल साहब से काफ़ी तंग थी और वो उमर अता बंदियाल साहब की जो जो काम है उमर अता बंदियाल साहब को उसको रोकना चाहते थे, उनकी अख्तियारात को महदूद करना चाहते थे। तो उस वक्त की पीडीएम की हुकूमत ने एक बिल पास करवाया हाउस से, जिसको Supreme Court practice and procedure bill कहते हैं। Supreme Court practice and procedure bill को अगर मैं मुख्तसरन बयान करता चलूँ तो वो कुछ यूँ था कि जो supreme court का चीफ जस्टिस होगा वो खुद ना कोई बेंच बना सकेगा, ना ही कोई सो मोटो ले सकेगा। सो मोटो या बेंच बनाने से पहले उसे supreme court की जो तीन सीनियर तरीन जजेस हैं ना, उनकी हिमायत का होना ज़रूरी है उसके पास। वो उनके साथ बैठेगा, मुशावरत करेगा, अगर वो इस बात पर मुत्तफिक होंगे तो उस मामले पर सो मोटो ले सकेगा चीफ जस्टिस, वरना नहीं ले सकेगा। बेंच बनाने के मामले में भी यही कुछ था, अख्तियारात को डिवाइड कर दिया गया तीन बंदों में। उस वक्त qazi faez isa साहब इसके बहुत बड़े हामी थे, क्योंकि जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के तो दिन मुख्तसर थे, उन्होंने रिटायर हो जाना था। जो chief justice qazi faez isa साहब है, इन्होंने बस यही काम किया, जिस तरह नॉर्मली कहते रहते हैं दुश्मन की दीवार गिरे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मेरे ऊपर आके गिरे। जस्टिस qazi faez isa साहब ने वो दीवार अपने ऊपर गिरा ली। तो इस वक्त ये हुआ यूँ कि जस्टिस इजाजुल अहसन साहब जो इस वक्त supreme court के तीन सीनियर तरीन जजों में से है, तो उन्होंने एक ख़त लिखा है रजिस्ट्रार ऑफिस को। उन्होंने बताया है कि qazi faez isa साहब या इस वक्त जो बेंच बना रहे हैं उसमें उनको मुकम्मल तौर पर या उनकी जो ओपिनियन है उसको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया जा रहा है। जस्टिस इजाजुल अहसन साहब ने बताया है कि ये जो अभी रिसेंटली दो बेंच बने हैं, एक बेंच आर्मी जो अदालतें हैं, फ़ौजी अदालतें हैं, आर्मी कोर्ट्स हैं, उनके हवाले से, और दूसरी जो बेंच है वो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के हवाले से है। इन दोनों बेंच में उन्हें बुलाया गया मीटिंग के लिए। मीटिंग में चार बजे तक तो उन्हें एजेंडा ही प्रोवाइड नहीं किया गया। बार बार कॉल करने पर उन्हें एजेंडा प्रोवाइड किया गया। जब एजेंडा प्रोवाइड किया गया उस पर जब वो जस्टिस इजाजुल अहसन साहब कहते हैं कि मैंने बताया चीफ जस्टिस साहब को कि हम सात सीनियर तरीन जजेस का बेंच बनाएंगे, उसमें जो जज अवेलेबल नहीं होगा उसके बाद फिर मुझे इतला देंगे, उसके बाद उससे नेक्स्ट सीनियर को जो है ना उसमें शामिल किया जाएगा। जस्टिस इजाजुल अहसन कहते हैं ना ही मुझे मीटिंग के मिनट्स प्रोवाइड किए गए और मेरे दस्तखत के बगैर वो मीटिंग मिनट्स supreme court की वेबसाइट पर भी अपलोड कर दिए गए।
तो इस तरह जो ये बेंच वगैरह बन रहे हैं, इसमें मुझे मुकम्मल तौर पर इग्नोर किया गया। जी, बाबा ख़त वाली सरकार के ख़त अपने गले में पड़ गए। जो वो लेबल लगाते थे जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब पर हम ख्याल बेंच का, तो वो हम ख्याल बेंच का जो लेबल है वो अब काजी फ़ायज़ ईसा साहब पर भी लग चुका है। वाज़े तो पहले था, मगर अब अदालत के अंदर से भी आवाज़ आ गई है कि ये जो दूसरे सीनियर तरीन जजेस हैं उनको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया जा रहा है। Justice Ijazul practice and procedure bill के बाद तो Justice Ijazul Ahsan के मुशावरत के बगैर ना ही कोई जो बेंच है, ना कोई बेंच बना सकते हैं, ना ही कोई वो कर सकते हैं, कोई सो मोटो ले सकते हैं। तो जब अब अंदर की कहानी सामने आ गई है कि वो Justice Ijaz ul Ahsan साहब कह रहे हैं कि मुझे बिल्कुल नज़रअंदाज किया जा रहा है chief justice pakistan की तरफ से। Justice Ijaz ul Ahsan ने रजिस्ट्रार ऑफिस को ख़त लिखा और उसके बाद chief justice of pakistan को भी ख़त लिखा इस मामले पर। इस वक्त मुझे इजाज़त दीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।